दोस्तों, झारखंड में Abua awas yojana शुरू हो चुकी है और इसका मंजूरी भी मिल चुकी है कैबिनेट में। इसका आवेदन कैसे किया जाएगा, कैसे इसका सेंक्शन किया जाएगा, एंड दोस्तों अबुआ आवास की जो सूची तैयार किया जाएगा उसमें सबसे पहले किसको आवास दिया जाएगा, किस आधार पे इसका सिलेक्शन किया जाएगा, एंड अबुआ आवास से जुड़ी बहुत सारे इंपॉर्टेंट Information हम लोग इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। दोस्तों अबुआ आवास योजना में अंकों के आधार पर लोगों को प्राथमिकता दिया जाएगा, जिनको ज्यादा अंक मिलेंगे, किस आधार पर अंक दिया जाएगा लोगों को, कैसे इसका सिलेक्शन किया जाएगा, कैसे सूची तैयार किया जाएगा, किसमें किन लोगों को ज्यादा अंक मिलेंगे, बहुत सारी चीजों को हम लोग इस वीडियो में कवर करने वाले हैं और बहुत सारी चीजों को हम लोग इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो यदि आप Abua awas yojana की लाभ लेना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर वॉच कीजिए ताकि Abua awas yojana का लाभ आप ले सकें। तो दोस्तों उसके साथ साथ हम लोग ये भी जानेंगे कि क्या आपको Abua awas yojana का लाभ मिलेगा, इसके लिए क्या क्या क्राइटेरिया निर्धारित की गई है, हर एक चीजों को हम लोग इस वीडियो के माध्यम से जानने वाले हैं। तो ये वीडियो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट हो सकती है, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर वॉच कीजिए यदि आप Abua awas yojana का लाभ लेना चाहते हैं। तो हेलो एवरीवन, मैं हूं आपका भाई Kishore, welcome to Kishor digital. दोस्तों चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज Subscribe कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि सरकारी स्कीम से रिलेटेड हर एक वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले इस चीज को Abua awas yojana का किस तरह से क्राइटेरिया निर्धारित किया जाएगा, कैसे इसका आवेदन किया जाएगा, इन सभी चीजों को एक पेपर कटिंग में दिया हुआ है जो कि आप स्क्रीन पर यहाँ पे देख पा रहे होंगे। ये पेपर जो आप अभी यहाँ पे देख पा रहे हैं ये ट्विटर पे पोस्ट की गई है एंड इसी के माध्यम से हम लोग डिटेल से समझेंगे कि कैसे इसमें आवेदन लिया जाएगा, कैसे इसमें सूची को तैयार किया जाएगा, कैसे प्रतीक्षा सूची में प्राथमिकता किनको पहले मिलेगा, कैसे किनको ज्यादा अंक मिलेंगे एंड आपको लाभ मिलेगा या नहीं मिलेगा, इसके लिए क्या क्या क्राइटेरिया निर्धारित की गई है, हर एक चीजों को इसमें दिया हुआ है। तो डिटेल से हम लोग इस वीडियो में जानते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि Abua awas yojana में सोलह हजार तीन सौ बीस करोड़ की लागत पे Abua awas yojana को कंप्लीट किया जाएगा। टोटल तीन वर्ष की इसमें समय निर्धारित की गई है। फर्स्ट ईयर यानी कि दो हजार तेईस चौबीस में दो लाख Abua awas yojana को स्वीकृत किया जाएगा एंड दो हजार चौबीस पच्चीस में साढ़े तीन लाख Abua awas yojana को स्वीकृत किया जाएगा एंड दो हजार पच्चीस छब्बीस में ढाई लाख Abua awas yojana को स्वीकृत किया जाएगा। इस तरह से टोटल आठ लाख झारखंड के लोगों को Abua awas yojana का लाभ मिलेगा, जो कि Abua awas yojana के लाभ लेने के हंड्रेड परसेंट एलिजिबल है। दोस्तों अब हम लोग जानते हैं कि क्या आपको इस योजना का लाभ मिलेगा या नहीं मिलेगा, इसके लिए जो क्राइटेरिया निर्धारित की गई है। तो अब हम लोग ये जानेंगे कि Abua awas yojana का लाभ लेने के लिए क्या क्या क्राइटेरिया निर्धारित की गई है, किनको इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा। फिर हम लोग ये भी जानेंगे कि किनको इस योजना का लाभ मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं एक पेपर कटिंग में यहाँ पे दिया हुआ है कि चार पहिया वाहन के मालिक हैं, नाव के मालिक हैं, या तीन पहिया या चार पहिया वाले कृषि यंत्र हैं, या परिवार के कोई भी सदस्य सरकारी जॉब के अंदर आते हैं या फिर अर्ध सरकारी जॉब के अंदर आते हैं, कोई भी सरकारी जॉब कर रहे हैं या फिर अर्ध सरकारी जॉब कर रहे हैं, परिवार के कोई भी सदस्य यदि इनकम टैक्स को पेमेंट करते हैं या फिर यदि आपके पास ढाई एकड़ से ज्यादा जमीन है या आप फ्रीज रखते हैं तो आप इस योजना के पात्र नहीं होंगे। इनमें से कोई भी चीज आपके पास है तो आप इस योजना के पात्र नहीं होंगे, और यदि इनमें से कुछ भी आपके पास नहीं है, इन क्राइटेरिया के अंतर्गत आप नहीं आते हैं तो आपको Abua awas yojana का लाभ मिलेगा। लेकिन और एक चीज की यहाँ पे मेंशन की गई है, यदि आप PM आवास योजना का लाभ ले चुके हैं या फिर इंदिरा आवास, बिरसा आवास, भीमराव अंबेडकर आवास या फिर कोई भी सेंट्रल PM आवास योजना का लाभ ले चुके हैं तो आपको इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा। वैसे स्थिति में आपको अबुआ आवास योजना का लाभ नहीं मिलेगा। तो दोस्तों आप ये जान चुके होंगे कि अबुआ आवास योजना के अंतर्गत क्या क्या क्राइटेरिया निर्धारित की गई है, क्या आपको इस योजना का लाभ मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा, क्या आप इस क्राइटेरिया के अंतर्गत आते हैं या नहीं आते हैं। दोस्तों अब हम लोग जानते हैं कि इसके लिए कैसे आपको लाभ मिलेगा, आवेदन का क्या प्रोसेस होगा, कैसे इसमें आवेदन होगा, या आवेदन ऑफलाइन होगा ऐसा संभावना है। इसके लिए पेपर कटिंग में मेंशन की गई है कि ये आवेदन ऑफलाइन होगा, ग्राम सभा के माध्यम से होगा। आपके गांव के प्रधान या फिर आपके गांव के वार्ड सदस्य के द्वारा आपके ग्राम में ग्राम सभा किया जाएगा और उसी ग्राम सभा के माध्यम से आपका सिलेक्शन होगा। आपके गांव में कौन कौन लोग इस योजना का लाभ लेने के लिए काबिल हैं। यदि आप शहरी क्षेत्र से हैं तो वहां के संबंधित जो भी अधिकारी लोग हैं उनके द्वारा ग्राम सभा किया जाएगा और ग्राम सभा के माध्यम से चयनित होगा कि किनको अब आवास योजना का लाभ दिया जाना है, किनको प्रतीक्षा सूची के अंतर्गत सबसे ऊपर में रखना है। इसके लिए भी मैं बता दूं कि इसके लिए रैंकिंग सिस्टम किया गया है, अंकों के आधार पर रैंक डिसाइड किया जाएगा, जिनको ज्यादा अंक मिलेंगे उनका नाम सबसे ऊपर में रहेगा। तो चलिए अब हम लोग ये जानते हैं कि किस आधार पर किनको ज्यादा अंक मिलेंगे। तो इसके लिए दोस्तों कच्चे घरों में रहने वाले लोगों को दो अंक दिया जाएगा। ऐसे लोग हैं जिनको कि अपना घर नहीं है या फिर कोई दूसरे का घर में या फिर कहीं और रह रहे हैं, वैसे लोगों को दो अंक दिया जाएगा। यदि पीवीटीजी परिवार है तो उनको एक अंक दिया जाएगा। प्राकृतिक आपदा से ग्रसित लोगों को एक अंक दिया जाएगा और रिहा किए गए बंधुआ मजदूरों को एक अंक दिया जाएगा। इस तरह से अंक देने के बाद जिनको सबसे ज्यादा अंक मिलेंगे उनका नाम सबसे ऊपर सूची में रखा जाएगा। तो दोस्तों अब बात ये कर लेते हैं कि यदि एक से ज्यादा लोगों को एक ही अंक मिल गया, जैसे कि हम लोग बात करते हैं कि इनमें से यदि किसी लोगों को पांच अंक मिल गया और किसी दूसरे लोगों को भी पांच अंक मिल गया, तो उसमें से यदि उस परिवार में, जिस परिवार में बुजुर्ग लोग रहते हैं, जिस परिवार में विकलांग लोग रहते हैं, उनको प्राथमिकता दिया जाएगा, उनको ऊपर में नाम रखा जाएगा। तो इस तरह से प्राथमिकता सूची को तैयार किया जाएगा और प्राथमिकता सूची के आधार पर ही अबुआ आवास योजना का सिलेक्शन किया जाएगा। जैसे कि आपको पता है कि ये जो अभी वर्ष चल रहा है इसमें दो लाख अबुआ आवास योजना का सेंक्शन किया जाएगा। इस आधार पर जिस भी गाँव में जितना आवंटन मिलेगा, जितना टारगेट दिया जाएगा, उस आधार पर उतना सिलेक्शन किया जाएगा। जैसे कि हर एक गाँव में कम से कम यदि दस या पचास आवास का यदि वहाँ पे टारगेट दिया जाता है तो उतना ही लोगों का यहाँ पे सिलेक्शन किया जाएगा। उसके बाद जो बचे हुए लोग होंगे उसका सिलेक्शन अगले साल किया जाएगा। जैसे कि आपको पता होगा कि तीन साल में अबुआ आवास योजना को कंप्लीट किया जाएगा। तीन साल में आठ लाख अबुआ आवास योजना को दिया जाएगा झारखंड के हर एक लोगों को। तो दोस्तों इस योजना में आवेदन करने के लिए आपके पास क्या क्या डॉक्यूमेंट्स होना चाहिए ये भी बात हम लोग कर लेते हैं। तो अबुआ आवास योजना में लाभ लेने के लिए सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि आप झारखंड का यदि निवासी हैं तो ही आपको इस योजना का लाभ मिलने वाला है, क्योंकि झारखंड सरकार का ये योजना है और झारखंड के जो निवासी हैं उन्हीं को इस योजना का लाभ मिलेगा। तो आपको निवासी प्रमाण पत्र यानी कि रेसिडेंटल सर्टिफिकेट आपको पहले से बनवा लेना चाहिए ताकि आपको इस योजना में लाभ लेने में कोई भी परेशानी ना हो। दोस्तों हो सकता है कि आवेदन के समय निवासी प्रमाण पत्र की जगह पे कोई और डॉक्यूमेंट्स को भी इसमें निवासी प्रमाण के रूप में वैलिड कर दिया जाए, जैसे कि आधार कार्ड को या फिर राशन कार्ड को। वैसे स्थिति में आप उस सभी का लाभ ले सकते हैं। लेकिन यदि निवासी प्रमाण पत्र की रिक्वायरमेंट वहाँ पे होती है तो आपको निवासी प्रमाण पत्र वहाँ पे लग जाएगा। तो अभी आपके पास समय है, निवासी प्रमाण पत्र यानी रेसिडेंटल सर्टिफिकेट आपको बनवा लेना चाहिए एंड इनकम सर्टिफिकेट आपको बनवा लेना चाहिए। ये दो सर्टिफिकेट यदि आप अभी से बनवा के रख लेते हैं तो आपको अबुआ आवास योजना में लाभ लेने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, आप आसानी से इस योजना का लाभ ले पाएंगे। उसके बाद आपको आधार कार्ड तो लगेगा ही लगेगा, ये मस्ट है। बैंक पासबुक आपको हंड्रेड परसेंट लगेगा क्योंकि उसी में आपको पेमेंट मिलेगी, डायरेक्ट आपके अकाउंट में ही पेमेंट मिलेगी। एंड आपको एक पासपोर्ट साइज का फोटो लगेगा, आपका मोबाइल नंबर लगेगा और एंड राशन कार्ड भी इसमें लग सकता है। तो ये सभी डॉक्यूमेंट्स आपको पहले से व्यवस्था करके रखने हैं ताकि आप अबुआ आवास योजना का लाभ आसानी से ले सकें, आपका आवेदन अबुआ आवास योजना के अंतर्गत करने में कोई भी समस्या ना हो। तो दोस्तों अब हम लोग बात करते हैं कि अबुआ आवास योजना का आवेदन कब से शुरू होगा। तो अबुआ आवास योजना का आवेदन बहुत ही जल्द शुरू हो जाएगा। उम्मीद है नवंबर में अबुआ आवास योजना का आवेदन शुरू हो जाएगा। तो अभी आपके पास समय है, आप जल्द से जल्द डॉक्यूमेंट्स का तैयारी कीजिए। मैं आपको बहुत ही सीक्रेट चीज आपको बता रहा हूँ कि अबुआ आवास योजना में यदि आपको लाभ लेना है तो आपको एक्टिव होना पड़ेगा, क्योंकि ऐसा देखा गया है कि काफी लोगों को, जो कि आपके ही क्षेत्र में आपने देखा होगा कि काफी योजना ऐसे होते हैं जो कि योजना का लाभ लेना चाहते हैं, जो कि हंड्रेड परसेंट योजना को लाभ लेने के लिए एलिजिबल होते हैं, फिर भी उनको लाभ नहीं मिल पाता है, किसी और को लाभ मिल जाता है। वैसी स्थिति में आपको एक्टिव होना पड़ेगा। एंड जब ग्राम सभा होगी, ग्राम सभा में आपको अपना पूरा डिटेल लेके जाना है एंड आपको अपना डिटेल उसमें ऐड कराना होगा, आपको अपना आवेदन वहां पे देना पड़ेगा। एंड दोस्तों मैं आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज बताऊंगा, आपको लगातार वीडियो में बने रहना है। तो मैं आपको बताऊंगा कि कैसे ग्राम सभा में आपको भाग लेना है, कैसे ग्राम सभा में कोई भी अधिकारी आपका नाम सबसे पहले रखेंगे, चाहे कुछ भी हो जाए आपका नाम नहीं छूटेगा। मैं आपको वो ट्रिक बताऊंगा कि आपको करना क्या है। ग्राम सभा का हर एक चीजों का निगरानी रखना है, कैसे निगरानी रखना है, क्या क्या चीजों को आपको वहां पे ध्यान देना है, कैसे आपका नाम अबुआ आवास योजना से कोई भी हटा नहीं पाएंगे, कैसे आपको हंड्रेड परसेंट अबुआ आवास योजना का लाभ मिल पाएंगे। इससे रिलेटेड बहुत सारी Information मैं लगातार इसी चैनल पर देते रहूंगा। तो जैसे अबुआ आवास योजना से रिलेटेड ग्राम सभा होना शुरू हो जाती है, मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपको उस ग्राम सभा में भाग लेना है, कैसे आपको उसमें पार्टिसिपेट करना है, कैसे उसमें हंड्रेड परसेंट आपको लाभ मिलेगा। वो ट्रिक मैं आपको बताऊंगा कि कोई भी अधिकारी यदि आपसे चाहेंगे कि नहीं आपको लाभ नहीं दिया जाएगा, फ्री फोकट में लाभ नहीं दिया जाएगा, कुछ और माध्यम का वहां पे यदि इस्तेमाल होता है, यानी कि घूस वगैरह कोई भी भ्रष्टाचार यदि वहां पे हो जाती है, तो मैं आपको बताऊंगा कि कैसे उन ऑफिसर पे लगाम लगाना है और फ्री में आपका काम कराना है। ये सभी ट्रिक को मैं आपको बताऊंगा। तो इस चैनल को यदि अभी तक Subscribe नहीं किया तो Subscribe जरूर कर लीजिए, क्योंकि अबुआ आवास योजना का लाभ दिलाना मेरा लक्ष्य है। मैं आपको इसका लाभ दिला के रहूंगा यदि आप इसके लिए एलिजिबल हैं तो। लेकिन अबुआ आवास योजना हंड्रेड परसेंट होगा और हंड्रेड परसेंट आपके क्षेत्रों में होगा और इसका आवेदन जरूर होगा। काफ़ी लोग इससे रिलेटेड कमेंट कर रहे थे कि अब वो आवास योजना भी धरातल पे नहीं आएगी, क्योंकि बहुत सारी घोषणाएं ऐसे हो चुकी है और उसका लाभ अभी तक नहीं मिला। लेकिन अबुआ आवास योजना का मैं आपको बता दूं दोस्तों कि ये योजना जरूर आएगी आपके घरों पे, आपको इस योजना का लाभ जरूर मिलेगा। लेकिन यदि इस योजना में भी कुछ लापरवाही सरकार की तरफ से हुआ तो सामने इलेक्शन है, इसका भी डर सरकार को है, आपको इसका डर है या नहीं है, लेकिन सरकार को इसका डर बहुत ही ज़्यादा है कि इलेक्शन सामने है और घोषणा करते रहने से कुछ होने वाला नहीं है, काम करना ही पड़ेगा। तो दोस्तों I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो एक लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। मिलते हैं किसी इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you. आपका दिन शुभ हो।